सुप्रभाद प्रिय विध्यार्तियों कक्षा पांच हिंदी विशय में आप सभी का स्वागत है विटा हमने हमारी पाठ्थे पुस्तक मेधा का पाठ आठ हमें जागना होगा जो पत्र है नेता जी सुभाश्चन बोस ने अपनी मा प्रभादेवी को लिखा था उसको हमने बहुत अच्छे से पढ़ लिया है उसको समझ लिया है उसके शब्दार्थ और प्रश्णोतर भी हमने कर लिया है जीने की रहा भी हमने समझ ली बिटा अब हम बारी है भाशा की दुनिया भाशा की दुनिया में सबसे पहले है शुतले के शब्द तो पहला तीसरा समाप्त और चौथा इच्छा पांचवा शब्द है दुर्दशा छटा है चावरासी साथवा है जन्म और आठवा है नियुक्त शुत्ले की आठ शब्द हैं इन्हें आपको बार-बार उच्चारित करना है उंगली लगाके और अपनी कौपी में लिखना है अब है न मानों में ता जुड़ा तो मानवता अब कुछ शब्द सोचिये और उनमें ता जोड़कर भावा चक संग्या बनाईए प्रसन में ता जुड़ा तो प्रसनता बन गया सफल में ता जुड़ा तो सफलता बन गया सुन्दर में ता जुड़ा तो सुन्दरता बना राष्ट् बना दरिद्र में ता जुड़ा तो दरिद्रता बन गया और प्रमुख में ता जुड़ा तो प्रमुखता बन गया अब नंबर तीन पर है बेटा कुछ शब्दों में कुछ शब्दों में इत जोड़कर विशेशन शब्द बनाए जा सकते हैं जैसे सम्मान इत सम्मानित और कुछ शब्दों आप खुद सोचेंगे और इत जोड़कर के विशेशन बनाएंगे जीवन में इत जोड़ा तो क्या बना बेटा जीवित और सम्मान में इत जोड़ा तो सम्मानित प्रभाव में इत जोड़ा तो प्रभावित अब इसके बार विवाह में अमने इत जुडा तो क्या बन गया बिटा विवाहित प्रवाह में इत जुडा तो प्रवाहित और अपेक्षा में इत जुडा तो अपेक्षित अब नमबर चार पर है इन शब्दों को शुद्द करके लिखिए का पे लिखा है ग्रणा घा में नीचे क्या लगावा बेटा पूरा र जबकि इसमें री की मात्रा लगती है ग्रिणा और खावाला है परीश्रम रामे बड़ी की मात्रा लगी है जबकि इसमें लगती है रामे छोटी की मात्रा गह है अकांग्षा अकांग्षा शब्द गलत है शुद्ध शब्द होता है आकांग्षा यहां है इसमें लिखा है तीब्र गलत है और शुद्श भ्ध है बेटा तीब्र अगा है दरीद्र रहें बड़ी की मातर लगी जबकि छोटी की मातर लगती है अभागी गलत है शुद्ध शब्द है अभागी अब नंबर पांच पर है वेटा जो उत्तर सही हो उसके सामने सही का निशान लगाईए सर्वाधिक शब्द बना है सर्वा और धिक के मिल से सर्वाधी और गः के मिल से सर्व और अधिक के मिल से नमबर त्री पर आप टिक करेंगे सर्व और अधिक अब खावाला है इन में से शुद्ध वाक्य है हम भारत माता के लिए अपना प्राण दे सकते हैं हम भारत माता के लिए अपने प्रान दे सकते हैं यह वाला सही नंबर टूपर आप टिक करेंगे गर वाला है पतन का विलोम शब्द है उठान उठान और उचा तो उठान सही नंबर वन पर आप टिक करेंगे अब है बेटा रचना का संसार है ना पहला है नेता जी बोस वेश की सेवा में स्वयम को समर्पित कर देना चाहते थे इसके लिए उन्होंने अपनी मा को क्या कारण बताया था लिखिए तो आप उस कारण को सोच करके थोड़ा विस्तारित करके भी लिख सकते हैं अब नंबर टू आपने मात्र भूमी की सेवा करने के बारे में क्या सोचा ह और नंबर थ्री पर है नेता जी सुभाष चंद्र बोस की जीवनी से संबंदित एक परियोजना तैयार कीजिए परियोजना यानि प्रोजेक्ट जो हमने आपको एन्वेल एक्जाम के लिए भी दिया भी है उसको आप कर लें है ना एक फोटो ड्रॉ करेंगे तो बहुत अ पुस्तक अभ्यास से हमने अभी किया है उसको आप अपनी बुक में लिखेंगे और याद करेंगे धन्यवाद